हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। ग्रे हेयर्स को रिवर्स करने के लिए नीम की पत्तियाँ बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं। बालों के किसी भी तरह के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए, बालों को काले, लंबे, घने, मजबूत करने के लिए नीम की पत्तियों के बहुत ही गजब के रिजल्ट्स हैं। इसमें anti fungal, antioxidant, anti inflammatory properties पाई जाती हैं, जो स्किन हेल्थ, हेयर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो कैसे आप नीम की पत्तियों का इस्तेमाल करके सफ़ेद बाल को नेचुरल काला कर सकते हैं, वो जानने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो नीम की पत्तियाँ लीजिए, पानी से उन्हें अच्छे से साफ़ कर लीजिए क्योंकि उनके ऊपर धूल मिट्टी वगैरह हो सकती है। तो पानी से अच्छे से आप साफ़ करने के बाद मिक्सी जार में ऐड कीजिए इन्हें पीसने के लिए, और थोड़ा सा वाटर भी ज़रूर ऐड कीजिएगा ताकि इनका पेस्ट बनाने में आसानी हो। तो थोड़ा सा वाटर ऐड करने के बाद इन्हें अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, पतला सा पेस्ट तैयार कर लीजिए ताकि इनके अंदर का रस आप आसानी से निकाल सकें। रस निकालने के बाद इसमें ऐड कीजिए आप त्रिफला चूर्ण, जो आंवला, बहेड़ा, हरड़ के कॉम्बिनेशन से बनाया जाता है, जो बालों के लिए बेहद लाभदायक है। ये आपको पंसारी के यहाँ से ईजिली मिल जाएगा। तो एक चम्मच आप इसमें त्रिफला चूर्ण ऐड कीजिए, जो बालों को काला करने में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। और इसके बाद इसमें ऐड कीजिए आप एक चम्मच ब्राह्मी चूर्ण, जो बालों का डॉक्टर कहा जाता है, ये आपको पंसारी के जहाँ से मिल जाएगा। और इसके बाद इसमें ऐड कीजिए आप एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, जिसमें कैफीन बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो बालों के मेलानिन के प्रोडक्शन को बूस्ट करने में बहुत बढ़िया काम करता है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको पेस्ट पतला लगे तो आप इनकी क्वांटिटी और भी बढ़ा सकते हैं, जो इसमें त्रिफला पाउडर, ब्राह्मी चूर्ण और कॉफ़ी पाउडर हमने ऐड किया था, वो आप उनकी क्वांटिटी और भी बढ़ा सकते हैं। पेस्ट ऐसा तैयार कीजिए जो आप अपने बालों पर इजीली अप्लाई कर सकें। अच्छे से मिक्स कीजिए, पाँच मिनट के लिए इसे रेस्ट के लिए छोड़ दें और पाँच मिनट के बाद आप ब्रश की हेल्प से चाहे हाथों से जैसे भी आप कंफर्टेबल हो, अपने बालों की जड़ों से लेकर के बालों की पूरी टिप तक लगाइए। बालों की जड़ों पर स्पेशली आप ज़रूर लगाइएगा ताकि इनके अंदर का न्यूट्रिशन आपके बालों की जड़ों के अंदर तक जा करके आपके बालों को भरपूर पोषण दे सके। तो बालों की जड़ों पर लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बालों की जड़ों पर ज़रूर लगाइए, मांग निकाल निकाल कर इसे कम से कम चार घंटे तक लगा कर रखिए। हो सके तो ओवरनाइट पूरी रात तक आप लगा कर रख रही है। अगर नहीं भी लगा कर रख सकते कोई दिक्कत नहीं, आप कम से कम चार घंटे तक लगा कर रखिए। उसके बाद सिंपल वाटर से अपने बालों को धो लीजिए। साबुन शैम्पू का इस्तेमाल मत कीजिएगा, अगले दिन आप साबुन शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं। हफ्ते में दो बार इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। धीरे धीरे बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। white hair black hair में टर्न होना स्टार्ट हो जाएंगे। Thanks for watching.